ओए होए, Falooda Kulfi और Rabdi Jalebi, वो भी Austin के अंदर। भाई लिख के दे सकता हूँ, ऐसा स्वाद कहीं और Austin में नहीं है। तो भाई अगर हो आप Indian sweets और इंडियन कुल्फी के दीवाने, तो भाई ये जगह मिस मत करना। तो बात कर रहा हूं मैं DSpot की, जो लोकेटेड है Anderson Mil food park के अंदर, जहां आके आपको अपना भारत याद आ जाएगा। So let's try the food. सबसे पहले ट्राई करा DSpot special Falooda, one of the best. भाई खा के इंडिया की गलियां याद आ गई। राजभोग आइसक्रीम, उसके साथ फ्रेश फ्रूट और उसके ऊपर दूध, मजेदार आइटम, वाह। और भाई इस चीकू शेक ने तो नजारे ला दिए। स्पेशल इसलिए है कि चीकू के साथ इन्होंने डेट्स ब्लेंड करे हुए हैं। भाई शुगर नहीं है, लेकिन स्वाद इतना अल्टीमेट है कि कम से कम दो गिलास तो पी जाओगे। तो नेक्स्ट आइटम है जी mango lassi with ice cream. Ice cream जबरदस्त है, मैंगो लस्सी थोड़ी और बढ़िया हो सकती है, बट भाई ये वाली आइटम ने ना सारी कमियां दूर कर दी। भाई जलेबी, वो भी फ्रेश और एकदम गर्म, कहाँ मिलती है Austin में? यही मिलती है भाई, अल्टीमेट। मिस मत करना अगर यहाँ पे आओगे तो। मतलब ये वाली jalebi with rabri was out of the world, not too sweet but मजेदार। और अब वो आइटम ट्राई करते हैं जो लोग कहते हैं बहुत बढ़िया है। यहाँ पे खाने आए हम बर्फ का गोला, लेकिन ये वाला गोला थोड़ा डिफरेंट है भाई। इसके अंदर है ड्राई फ्रूट, मलाई, आइसक्रीम, श्रेडेड कोकोनट, काला खट्टा और कच्ची केरी का फ्लेवर, मजेदार। ये वाला थोड़ा स्पेशल था, बट अगली बार नॉर्मल गोला ट्राई करूंगा काला खट्टा फ्लेवर के साथ। आ गया ना मुंह में पानी। तो भाई लोकेशन मैंने कैप्शन में डाल दी है, सेव कर लो और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलना। वीकेंड आ गया, प्लान कर लो और बताना कैसा लगा। और अगर वीडियो अच्छा लगा है तो भाई follow for more. Thanks for watching.